नमस्कार, सलाम। न्यूज़ क्लिक के इस खास एपिसोड में आपका स्वागत है। साल 2022 जा रहा है। इस एक साल में देश ने सात अहम राज्यों में चुनाव देखे और अब 2023 आ रहा है, उसमें भी नौ अहम राज्यों में चुनाव होने जा रहे हैं। कोविड के बाद के सालों में और इस साल में ख़ास तौर से राजनीति ने कई बदलाव देखे, कई आंदोलन देखे देश ने। राजनीति किस तरफ बढ़ रही है, क्या उसकी दिशा है, क्या संकेत मिल रहे हैं? और 2024 आप जैसे जानते ही हैं कि आम चुनाव का साल है, तो राजनीति कैसे बदल रही है, क्या करवट ले सकती है, इस सब पर बात करने के लिए आज हम आए हैं वाम राजनीति के एक प्रमुख चेहरा, पूर्व सांसद और महिला अधिकारों के लिए लड़ने वाली एडवा की नेता सुभाषिनी अली जी के पास। सुभाषिनी जी, न्यूज़ क्लिक में आपका स्वागत है।
शुक्रिया।
जैसा कि मैंने भूमिका में ही कहा कि 2022 ये बड़ा महत्वपूर्ण साल रहा कोविड के बाद के सालों में, 2020 और 21 कोविड में निकला। इसमें हमने आंदोलन भी देखे, हमने राजनीति में बदलाव भी देखे, चुनाव भी हुए, ख़ासतौर से सात राज्यों में, जिनमें उत्तर प्रदेश जैसा महत्वपूर्ण राज्य है, वहाँ बीजेपी ने वापसी की, योगी सरकार फिर आई। अब हमने, अभी हमने ये लेटेस्ट चुनाव देखे गुजरात और हिमाचल के, जिसमें गुजरात में वापसी की बीजेपी ने और कांग्रेस ने हिमाचल बीजेपी से छीन लिया। पंजाब में आम आदमी पार्टी काबिज हुई। इस पूरे संदर्भ में राजनीति का एक तो व्यापक संदर्भ है, एक चुनावी राजनीति का संदर्भ है। इस उसमें आप एक राजनीतिक नेता के तौर पर, एक महिला एक्टिविस्ट के तौर पर किस तरह से देखती हैं?
जहाँ तक चुनाव का सवाल है, ये जो चुनाव हुए हैं ये सब के सब विधानसभाओं के चुनाव हुए हैं और जैसा कि हम लोगों ने देखा है, विधानसभा के चुनाव में लोगों के वोट देने का तौर तरीका और <clears throat> संसदीय चुनाव में वोट देने का तौर तरीका, इसमें अंतर देखा गया है। और ये माना जाता है कि बीजेपी को जो संसद का चुनाव होता है उसमें थोड़ा एडवांटेज भी मिलता है, क्योंकि उसमें ये होता है कि केंद्र सरकार किसकी बनेगी, कौन बना सकता है। तो इस पृष्ठभूमि में अगर हम देखें इन विधानसभा के चुनावों को, <clears throat> तो इनमें कई बातें बहुत महत्वपूर्ण सामने आती हैं। सबसे पहली बात तो ये है कि कुछ लोग लगातार ये कहते रहते हैं कुछ भी करो लेकिन आएगी तो बीजेपी ही, जीतेंगे तो मोदी ही। और मैं मुझे लगता है कि ये कहना बिल्कुल लोगों को बंद कर देना चाहिए। इससे बेकार में एक माहौल बनता है उनके पक्ष में, और ये बात सही भी नहीं है, बिल्कुल सही नहीं है। क्योंकि अगर हम इन विधानसभाओं को भी देखें तो ये बिल्कुल सही है कि उनका जो धार्मिक ध्रुवीकरण का तरीका है, वही उनको वोट पाने में बहुत फ़ायदा देता है। इसके साथ साथ इन्होंने जो जाति राजनीति है, जिसको बहुत अच्छा बड़ा नाम दे करके सोशल इंजीनियरिंग कहते हैं, लेकिन वो है जाति गठजोड़ की राजनीति, उसमें भी ये काफ़ी माहिर साबित हुए हैं। लेकिन इस सब के बावजूद अगर हम देखें तो चुनाव के जो नतीजे हुए उनमें कहीं से हम लोग ये नहीं कह सकते हैं कि एक तरफा भाजपा को फ़ायदा मिला है। तो इसका मतलब ये है कि सांप्रदायिकता के अलावा भी बहुत सारे मुद्दे हैं, महँगाई, बेरोज़गारी ख़ास तौर से, जो लोगों को काफ़ी विचलित कर रहे हैं और उनके मतदान पर प्रभाव डाल रहे हैं। तो बहुत से समीक्षक भी बहुत सारी बातें कह रहे हैं चुनाव की वोटिंग पैटर्न को लेकर के, लेकिन जो बात सामने आती है कि अगर हम देखें तो कई चुनाव तो भाजपा, गुजरात का चुनाव आप छोड़ दीजिए, बहुत कम परसेंटेज से जीती, और उत्तराखंड में तो उम्मीद ही नहीं थी कि जीतेंगे, लेकिन जीत गए। इसी तरह से जो गोवा वगैरह। लेकिन जो बड़े राज्यों में चुनाव हुए, एक तो पंजाब, तो पंजाब में लोग कहते हैं बाद में चुनाव के कि अरे इस यहाँ तो उनका कुछ था ही नहीं, तो कुछ था ही नहीं ये बात सही नहीं है। उनका एक बड़ी पार्टी के साथ गठबंधन रहा और उसके बाद जो कांग्रेस के मुख्यमंत्री थे, जो मेरे ख्याल से कम से कम दो टर्म तो मुख्यमंत्री रहे, वो बीजेपी में चले गए और उनके साथ भी कुछ लोग गए। तो ऐसा नहीं है कि उनकी कोई मतलब ताकत ही नहीं थी इस चुनाव में, लेकिन आम आदमी पार्टी ने बिल्कुल स्वीप कर दिया चुनाव। और एक बात सामने आई कि अगर कोई एक विकल्प, मजबूत विकल्प होता है जो लोगों की आम ज़रूरतों की बात करता है, जैसे शिक्षा, जैसे अब उन्होंने क्या किया क्या नहीं किया मैं नहीं कह रही हूँ, शिक्षा और ये हेल्थ मतलब स्वास्थ्य सेवाएं और उसके साथ ये बिजली का मामला, और फिर उन्होंने जो किसानों की समस्याएं थी उनको भी संबोधित करते हुए कई वादे किए और उनकी ज़बरदस्त जीत हुई, बड़े-बड़े दिग्गज भी साफ हो गए।
जी, शिक्षा, बिजली, पानी।
तो ये एक वहाँ के चुनाव का नतीजा है। इसके अलावा अगर हम उत्तर प्रदेश के चुनाव को देखें तो दो बातें हमको याद रखनी चाहिए। एक तो उत्तर प्रदेश में कोई मजबूत विपक्षी मोर्चा नहीं था।
सपा और रालोद इन्हीं के बीच में समझौता हो पाया था और दोनों के प्रभाव के क्षेत्र बिल्कुल अलग अलग हैं। पश्चिमी उत्तर प्रदेश में रालोद का है तो बाकी उत्तर प्रदेश में नहीं है और बाकी उत्तर प्रदेश में जो मध्य है और जो पूरब है वहाँ पर सपा का प्रभाव है। तो ये एक बहुत मजबूत गठबंधन नहीं था, लेकिन इसके बावजूद जो नतीजे निकल कर के आए वो बहुत अजीब हैं कि भाजपा तो जीती और उसको वोट परसेंटेज काफ़ी अच्छा मिला, लेकिन सपा को भी जहाँ तक सीटों की बात है तो वो 111 सीट तक पहुँच गए और भाजपा ने बहुत सारी सीटें हारी और कई ज़िलों में तो भाजपा साफ हो गई। और ये एक बात थी कि जो पिछड़ी जाति के लोग हैं और उनके बीच का जो विभाजन है, जो भाजपा ने उसको बहुत बढ़ाने में भी काम किया, यादव वर्सेस अदर ओबीसीज, वो अब की बार उतना नहीं चला जितना कि पिछली बार चला था। और कई प्रमुख ओबीसी नेता जो पहले बीएसपी में थे फिर बीजेपी में गए, वो सपा के साथ आए और कई जो छोटी ओबीसी जातियां हैं उनके नेता मतलब सपा के साथ गए। तो एक अगर आप पूर्व पूर्वांचल में देखें तो गाज़ीपुर, अंबेडकर नगर, ये आप, आपका आज़मगढ़, कई ऐसी ऐसे ज़िले हैं जहां बीजेपी को एक भी सीट नहीं मिली और सपा ने स्वीप कर दिया। तो उसके पीछे भी ये जो जातियों का एक गठबंधन होता है।
तो यूपी की बात आई जैसे और चुनाव आप कह रहे हैं, अभी हमने उपचुनाव में भी देखा, एक लोकसभा और दो विधानसभा।
अभी मैं उस पर आ रही हूँ।
जी।
तो ये जो नतीजा आया, एक तरफ तो जो लोग नहीं चाहते थे कि भाजपा जीते, थोड़ा निराशाजनक था क्योंकि उनका वोट शेयर काफ़ी था, लेकिन ये भी दिखाई दिया कि अगर कुछ कोशिश होती है लोगों को जोड़ने की और जो जातीय नेता हैं उनके साथ जाने की, और जो बेरोज़गारी का सवाल सपा ने काफ़ी प्रभावशाली ढंग से उठाया और हमने देखा कि ये जो स्टूडेंट्स के केंद्र हैं जैसे इलाहाबाद, वहाँ पर बहुत बड़ा मतलब सड़कों पर उतरने वाला जन समर्थन देखने को मिला। तो ये सारी चीज़ों ने इस बात को इंगित किया कि अगर कुछ मुद्दों को सही ढंग से उठाया जाता है और चुनाव की तैयारी भी ज़्यादा अच्छे तरीके से होती है, चुनाव का मैनेजमेंट पर भी थोड़ा ध्यान दिया जाता है, तो फिर बीजेपी को हराना भी संभव है। अब उसमें एक बात जो थी, लोगों को ये उम्मीद थी कि पश्चिम उत्तर प्रदेश में ये फार्मर्स एजिटेशन के बाद आ, मतलब विपक्ष को ज़्यादा सफलता मिलेगी, लेकिन वो नहीं हुआ।
नहीं हो पाया।
और उसमें भी जातियों का बहुत बड़ा खेल होता है, क्योंकि एक जाति के ख़िलाफ़ फिर अन्य जातियाँ इकट्ठा भी हो जाती हैं, तो ये भी वहाँ पश्चिम में देखने को मिला।
जी जी बिल्कुल।
लेकिन अभी जो उपचुनाव हुए हैं, इसमें दो बहुत बहुत महत्वपूर्ण बातें देखने को मिली। एक तो ये कि मुजफ्फरनगर में
खतौली।
और खत जो खतौली में है, खतौली कॉन्स्टिट्यूंसी है, और मैनपुरी में ये माने जाते हैं कि मैनपुरी तो गढ़ है सपा का, लेकिन सपा का वोट बैंक बहुत बहुत बढ़ा, बहुत ज़्यादा बढ़ा, और कई कई समुदायों ने सपा को वोट दिया मैनपुरी में।
जी जी जी। जी।
जो जिन लोगों ने जिन सीटों पर भाजपा ने कब्ज़ा किया था विधानसभा में, जीती थी, उन सीटों पर भी सपा को ही बहुमत मिला। और मतलब जो गैर यादव जातियां थीं उनमें भी सपा का वोट बढ़ा, और मतलब कई दलितों में भी उनका वोट शेयर बढ़ा है। और ये काफ़ी अहम बात है क्योंकि मायावती जी ने तो ये चुनाव लड़ा नहीं, लेकिन जो ये भीम आर्मी का चंद्रशेखर है उसने दोनों सीटों पर खतौली में ज़्यादा, लेकिन मैनपुरी में भी सपा का समर्थन किया। तो वो जो एक बहुत बड़ी दीवार थी दलितों के उप समुदायों में और सपा में, वो कुछ हद तक कमज़ोर होती नज़र आई हैं और उन लोगों ने भी सपा को वोट देना मंजूर किया जो पहले बिल्कुल नहीं देना चाहते थे, और खतौली में भी ये बात सामने आई। लेकिन इसके साथ साथ जो एक बहुत ही चिंताजनक बात है, और अब तो ये सिर्फ कहने की बात नहीं, अब तो इसके तमाम प्रमाण भी मिल रहे हैं कि रामपुर में जो हिंदुत्व और हिंदू राष्ट्र की एक बहुत बड़ी धारणा है कि मुसलमानों और ईसाइयों से उनके जो नागरिक अधिकार हैं वो भी छीने जाने चाहिए, तो इसको हम लोगों ने देखा होते हुए कि रामपुर में मुसलमानों को बहुत बड़ी संख्या में वोट देने से रोका गया। वहाँ पुलिस लगा दी गई उनके मोहल्लों में, औरतों के साथ भी बदतमीज़ी हुई, उनको वोट के लिए जाने नहीं दिया ये कह करके कि आपके पास ये पहचान पत्र नहीं है, वो पहचान पत्र नहीं है। मारपीट भी हुई और मतलब जिन बूथों पर केवल मुसलमान वोट डालने वाले थे, वहाँ कहीं तीन वोट, कहीं चार वोट, इस तरह की वोटिंग हुई है। तो ये एक बात है जिस पर पूरे देश में लोगों को सोचना चाहिए। जो लोग सांप्रदायिकता से बहुत ज़्यादा प्रभावित हैं, उनको शायद लगता हो कि ये बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर वो भारत के नागरिक के हिसाब से इस बात को देखेंगे तो उनको भी इस पर चिंता होनी चाहिए कि अगर आप नागरिकों के एक हिस्से को वोट डालने के अधिकार से वंचित रखेंगे तो आखिर फिर आप समाज में क्या करने जा रहे हो, आप समाज को किस दिशा में लेके जा रहे हो। मुझे याद है कि बहुत पुरानी बात है, आप समझ लीजिए चालीस साल पहले, जब दलितों को वोट डालने नहीं दिया जाता था, उनको वोट देने से वंचित किया जाता था, और ये बहुत बड़ा सवाल समाज के अंदर बना कि एक हिस्सा समाज का मतलब वोट से भी वंचित रखा जा रहा है। तो अब ये फिर हुआ है और ये कोई आ, हमारे प्रजातांत्रिक प्रणाली के स्वास्थ्य के लिए ये बिल्कुल अच्छी बात नहीं है। अगर इसको बार-बार दोहराया जाएगा तो इसके बहुत ही गंभीर और बहुत ही नाशकारी परिणाम भी हो सकते हैं।
अब लगभग यही लग रहा है गुजरात मॉडल के बाद अब एक रामपुर मॉडल इसे बनाया गया है कि वो बीजेपी इसी को आगे बढ़ाने के उसमें है।
नहीं तो इसके लिए इसमें तो फिर बहुत, अब तो लोग समझ गए कि ये शायद हो।
तो यूपी की ही राजनीति पर जैसे आपने बात की काफ़ी कुछ, तो उसी में अगर हम देखें जैसे बहुजन आंदोलन एक था और बहुजन समाज पार्टी की भी जो भूमिका रही और समाजवादी पार्टी की वजह से जिससे बीजेपी सत्ता से बाहर रही और तुम वो सारे आंदोलन थोड़े आपको लग रहा है कि कुछ मजबूत हो रहे हैं, नए नेता चंद्रशेखर जैसे आए हैं या कुछ कमज़ोर हो रहे हैं, किस तरह से, और राजनीति बहुजन राजनीति भी यूपी के परिप्रेक्ष्य में कैसे है?
आंदोलन देखिए, आन देखिए दो बातें हैं। आंदोलन तो इस समय यूपी में लोग डरते हैं, बहुत भय का माहौल है, लोग डरते हैं आंदोलन से, क्योंकि ये बुलडोज़र का चलना ये सिर्फ मुसलमानों के ऊपर बुलडोज़र नहीं चला है, दलित बस्तियों पर, गरीबों की बस्तियों पर, थानों में पीट पीट करके मार डाले गए हैं लोग, और ये सारी बातें हैं। लेकिन इसके बाद भी आप देखिए, जैसे इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के जो छात्र हैं वो मेरे ख्याल से छः महीने से लगातार लड़ रहे हैं, लाठियों का, हिंसा का भी सामना कर रहे हैं, अभी तक लड़ रहे हैं और काफ़ी बड़ा जन समर्थन उनके साथ है।
जी।
इसी तरह से लखनऊ यूनिवर्सिटी में भी छात्रों को पीटा गया क्योंकि वो यूनियन के चुनाव की मांग को कर रहे थे। इसके साथ साथ जो दलित छात्र हैं उनकी छात्रवृत्ति रोकी गई है। अभी जो अंबेडकर यूनिवर्सिटी है लखनऊ में, वहाँ के जो इंजीनियरिंग के छात्र हैं, उनको परीक्षा देने से रोका गया क्योंकि वो पैसा नहीं जमा किए थे। तो उन्होंने भी आवाज़ उठाई, हल्ला उठाया, मचाया। हम लोगों ने भी आ, उनकी तरफ से मतलब मांग पत्र दिया, जो मंत्री हैं इसके उससे मिले, हम स्वयं मिले और नतीजा ये हुआ कि कैंप लगा करके अंबेडकर यूनिवर्सिटी के प्रांगण में छात्रवृत्ति बांटी गई है। <clears throat> अब इससे एक तरफ तो लोग जो इस अन्यायपूर्ण जो इसका रवैया है उसको देख रहे हैं और उससे नाराज़ हो रहे हैं, और दूसरी तरफ ये भी उनको लग रहा है कि कुछ बोलो, कुछ हल्ला मचाओ तो कुछ निकल कर भी आ जाता है, कुछ हमको मिल भी सकता है। ये बहुत बड़ी चीज़ होती है जब लोगों में निराशा हो जाती है कि हम कुछ भी करें, कितना भी लड़ें, गोली भी खाएं, तब भी कुछ होने वाला नहीं है, तो फिर वो विरोध के की दिशा को छोड़ देते हैं। लेकिन अगर उनका विरोध का कुछ सकारात्मक नतीजा निकलता है तो फिर और विरोध के लिए भी लोग तैयार होते हैं। और ये
शाहीन बाग और किसान आंदोलन ने यही सिखाया कि विरोध से एक जीत हासिल की जा सकती है।
हाँ, और नहीं, ये जो छोटा सा एक है यूपी में, चूंकि किसान आंदोलन तो यूपी में केवल बॉर्डर पे ही था, लेकिन ये अंबेडकर यूनिवर्सिटी में जो दलित छात्रों ने आवाज़ उठाई और ये जो बटा है, तो ये मैं समझती हूँ एक बड़ी बात है।
बॉर्डर पे था। एक बड़ी बात।
तो इस तरह से मेरा मेरी अपनी समझदारी ये है कि अगर विपक्ष के लोग ज़्यादा मुखर होंगे, ज़्यादा निकलेंगे लोगों के बीच में, और अभी समाजवादी पार्टी के नेता, क्योंकि जयंत तो अपने इलाके में काफ़ी सक्रिय हैं, वो जा रहे हैं हर जगह लोगों को की बात उठा रहे हैं। अब समाजवादी पार्टी के नेता ने भी थोड़ा सा ये शुरू किया। अभी कानपुर में एक <clears throat> कस्टोडियल डेथ हो गई थी थाने में, वहाँ गए, उसके परिवार से मिले। उनका एक एमएलए जो मुस्लिम है जेल में बंद है, उससे मिलने गए, रास्ते भर लोगों से मिले, बातचीत हुई। तो ये अगर जनता के बीच में जो विपक्ष है वो दिखाई देगा और उसकी आवाज़ को उठाते हुए दिखाई देगा, तो निश्चित रूप से मेरा अपना अनुमान है कि और लोग जुड़ेंगे विपक्ष के साथ, और फिर 24 का फैसला भी काफ़ी प्रभावित हो सकता है, क्योंकि यूपी यूपी बहुत महत्वपूर्ण है, 80 सीटें हैं वहाँ।
मैं उसी पे आऊँगा। हाँ, जनता यही चाहती है कि जी बहुत कि जनता यही चाहती है कि उसका नेता लड़ता दिखाई दे उसके हक के लिए, उसके अधिकारों के लिए। तो आपने अपने इसी जवाब में काफ़ी कुछ समेट दिया, उसमें मैं जो एजुकेशन पर आपसे बात करता वो भी इसमें लगभग आ गई। तो और मैं संक्षेप में अब इसे करूं तो अब 2023 में नौ राज्यों में चुनाव हैं, जिसमें बीजेपी भी सत्ता में है, कांग्रेस भी सत्ता में है।
और फिर 2024 आम चुनाव है ही। तो आप एक वाम लीडर के हैसियत से वाम मोर्चे की क्या भूमिकाएँ भविष्य देख रही हैं, और एक क्या कोई संयुक्त मोर्चा, जैसे आप विपक्ष की बात कर रही हैं तो संयुक्त मोर्चा जैसा कोई या कोई सा भी मोर्चा कुछ ऐसे आगे बनते हुए बिगड़ते हुए देख रही हैं, किस तरह से विपक्ष और ज़्यादा अपनी भूमिका को दिखा सकता है?
देखिए, पहली बात तो मैं कहूँगी कि बिहार हम लोगों को नहीं भूलना चाहिए।
जी।
बिहार में जो राजनीतिक परिवर्तन हुआ है ये बहुत महत्वपूर्ण है। मतलब नीतीश कुमार का एनडीए को छोड़ना और वहाँ पर विपक्ष के साथ, गठबंधन के साथ सरकार बना बनाए रखना, उसको चलाना।
एनडीए छोड़ना बेशक बहुत बड़ी।
<clears throat> चौवन सीटें बिहार की हैं लोकसभा की, अस्सी यूपी की हैं। अगर इन दो राज्यों में कुछ बदल होता है तो ये फिर पूरे देश की राजनीति पर बहुत बड़ा असर डालता है। पहली बात तो ये है। दूसरा, जब हम जातीय समीकरणों की बात करते हैं तो इसमें हमें कभी-कभी अच्छा नहीं लगता ये बातें कहना, लेकिन जो ये ओबीसी की यूनिटी है जो बहुत ज़रूरी है, मुद्दों के साथ ओबीसी के अलग-अलग उपजातियों का एक साथ आना भाजपा के ख़िलाफ़, ये भी एक बहुत बड़ी ज़रूरत है। और नीतीश कुमार जी के आने से विपक्ष के साथ, ये अगर आप यूपी जाते हैं, अगर आप बिहार जाते हैं, तो यूपी में हम लोग इसका असर देख रहे हैं कि ओबीसी का जो नंबर दो की उप समुदाय है वो भी अब बीजेपी से थोड़ा सा खिसकने लगी है। और जो उनके मुद्दे हैं, कास्ट सेंसस, अब ये बड़ा मुद्दा बन रहा है। अभी देखिए उत्तर प्रदेश में भी निकाय चुनाव रोक दिए गए हैं क्योंकि आपके पास ओबीसी की लिस्ट नहीं है। तो कास्ट सेंसस, फिर रिजर्वेशन, और रिजर्वेशन के ऊपर जो इफ़ेक्ट पड़ रहे हैं, किस तरह से सरकार बच रही है, ओबीसी रिजर्वेशन को बिल्कुल ख़त्म कर रही है, तो ये सारे सवाल अब लोगों को बहुत बुरी तरह से प्रभावित करने लगे हैं। और अभी आप कह रहे थे चुनाव होंगे अगले साल, तो इन चुनाव में निश्चित रूप से अगर हिमाचल से हमको कुछ दिखाई दे रहा है और दिल्ली के चुनाव से भी, क्योंकि दिल्ली में नगर महापालिका पर पता नहीं कितने सालों से बीजेपी का ही कब्जा रहा है और संसद की सीटों पर भी।
जी, दिल्ली। पंद्रह साल जी।
अब अगर उनको, जब उन्होंने सब कुछ कर दिया, सारे दांव खेले, तीन को एक कर दिया वगैरह वगैरह, और घर घर मतलब गए, प्रधानमंत्री गए, नहीं नहीं, मतलब खुद पार्षद बन के, जैसे एक एक पार्षद के लिए गए, तो उसमें आपने जीत हासिल की, जबकि आप पर बहुत बड़ा हमला था, उनके लोग गिरफ्तार भी हैं, तमाम भ्रष्टाचार के आरोप, ईडी वगैरह, उसके बावजूद वो जीते।
जी। बिल्कुल विधानसभा की तरह चुनाव लड़ा गया है। जी।
तो ये जो शहरी जनता है, अगर शहरी जनता में बीजेपी के ख़िलाफ़ एक तरह से गुस्सा है या असंतोष है, तो ये एक बहुत बड़ी बात है। और मैं ये कहना चाहूँगी कि ये सिर्फ महंगाई और बेरोज़गारी ही मुद्दे नहीं हैं, एक मुद्दा बहुत बड़ा है इनकी जो मनुवादी नीतियाँ हैं, ये जो हिंदू राष्ट्र की स्थापना करने की बात करते हैं, तो अब लोगों ने इसको, इस पर सवाल उठाना शुरू कर दिया है कि इसका मतलब क्या है, ये कैसा समाज बनाएंगे, ये कैसी स्थिति पैदा करेंगे इस देश में। तो काफ़ी हद तक लोग ये भी समझने लगे हैं कि ये जो हमारे संविधान में समानता की बात इतनी महत्वपूर्ण है, डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर लड़ करके इसको शामिल किया, समानता के आधार पर ये पहली बार हमारे देश के इतिहास में एक कानूनी व्यवस्था कायम हुई। तो अब लोगों को समझ, समझने लगे हैं कि भाई ये कानून कैसा बनाना चाहते हैं, ये किस तरह की प्रणाली इस देश में लागू करना चाहते हैं। और अब उनको ये बात समझ में आ रही है कि इनकी जो मनुवादी नीतियां हैं और इनका जो शुरू से ही था कि हम संविधान नहीं मानते, मनुस्मृति को ही हम लागू करना चाहते हैं, तो पहले तो लोग समझते थे ये तो कभी हो ही नहीं सकता है, लेकिन इनकी नीतियों की वजह से लोगों के समझ में आ रहा है कि ये तो हमारे लिए बहुत ख़तरनाक है। तो उनका जो एक धार्मिक ध्रुवीकरण चलता था और वो समझते थे कि धार्मिक ध्रुवीकरण करके हम तमाम जो बहुसंख्यक हैं उनका बड़ा हिस्सा अपने पीछे गोल बंद कर लेंगे। अब वो जो उनकी परियोजना है वो खतरे में आ रही है, क्योंकि अब उस तथाकथित हिंदू पहचान के अंतर्गत जो तमाम जातियां हैं, तमाम लोग हैं, तमाम वर्ग हैं, अब वो भी सवाल उठाने लगे हैं कि इनकी जो परिकल्पना है उसमें हमारे लिए क्या है, हमारा क्या हाल होगा, हमारा स्तर क्या होगा समाज के अंदर।
मैं इसमें रोकूंगा आपको, जैसे हम विपक्ष की एक एकजुटता और उसके काम की बात कर रहे हैं, जनता की गोलबंदी की, तो विपक्ष में जैसे आपने कई बार कहा भी कि आम आदमी पार्टी ने जिस तरह हराया, डिफीट दी बीजेपी को, पर आम आदमी पार्टी को मतलब एक तरह से ये अब देखा भी जा रहा है कि वो उन्हीं की पिच पर, बीजेपी की पिच पर खेलती नजर आ रही है।
नहीं, और महागठबंधन
तो एक व्यापक परिप्रेक्ष्य में इसी में आम आदमी से जुड़ के फिर मुझे याद आ जाता है राहुल की भारत जोड़ो यात्रा, क्या इसका भी कुछ असर देखेंगे आप भारतीय राजनीति पर, देश की राजनीति पर?
तो क्या असर पड़ेगा ये मैं नहीं कह सकती हूँ। दिल्ली में तो वोटिंग पर उसका असर कुछ भी नहीं पड़ा और गुजरात में भी कुछ नहीं पड़ा। हिमाचल में तो वही प्रमुख विपक्ष की पार्टी थी जो असंतोष था, उसका पूरा का पूरा फायदा कांग्रेस को मिला और अच्छी बात है उन्होंने हराया। तो मैं समझती हूँ कि ये जो तमाम मुद्दे हैं जिनको आप शायद गैर राजनीतिक समझ रहे हैं, मैं नहीं समझती हूँ। सामाजिक मुद्दे, धर्मनिरपेक्षता का मुद्दा, सांप्रदायिकता का मुद्दा, ये सब राजनीतिक मुद्दे हैं और ये भाजपा की राजनीति के सबसे बड़े मुद्दे हैं।
सबसे बड़े से राजनीतिक मुद्दे हैं, मैं बिल्कुल ये बात
अगर इनके खिलाफ लोग सोचने लगे हैं, अगर इनसे परेशान होने लगे हैं, अगर वो सवाल उनके दिमाग में आ गया है कि इनकी जो परिकल्पना है, जो ये कहते हैं हम एक हिंदू राष्ट्र बनाएंगे, तो उसका मतलब क्या है, वो एक मनुवादी समाज बनेगा, तो उसमें हमारी जगह क्या होगी, हम कहाँ इसमें फिट होंगे, हमारे अधिकारों का क्या होगा। क्योंकि 99% जनता तो मनुस्मृति के हिसाब से अधिकार विहीन है।
बेशक।
तो ये अब इस पर डिस्कशन होने लगा। पहले कौन डिस्कस करता था मनुस्मृति को, लेकिन अब उस पर डिस्कशन होने लगा है, उस पर चर्चा होने लगी है, लोग उस पर बोलने लगे हैं, कह रहे नहीं भैया संविधान बचाओ, मनुस्मृति से बचो।
जी।
तो ये जो चीज़ है ये लोगों को इकट्ठा लाएगी। अब अलग-अलग राज्यों में स्थितियां अलग हैं। बिहार की एक स्थिति है, उत्तर प्रदेश में दूसरी स्थिति होगी। तो जो प्रमुख विपक्षी दल और विपक्षी ताकतें हैं उनका इकट्ठा होना हर राज्य में बहुत अनिवार्य है। अब 24 आते आते वो जो इकट्ठा होने की जो प्रवृत्ति है वो कहाँ जाएगी, किस दिशा में जाएगी, इसका नेता कौन बनेगा, अब उसके बारे में कुछ कहना बिल्कुल सही नहीं है।
जी जी।
जहाँ तक वाम दलों की बात है तो वामपंथी जो मोर्चा है उसके तो इश्यूज़ भी कुछ अलग हैं और हम मानते हैं कि ये भी इश्यूज़ ऐसे हैं जिन पर भाजपा को घेरा जा सकता है, जैसे कि नई आर्थिक नीतियाँ, उदारीकरण की नीतियाँ। यही तो हारी थी जब किसान आंदोलन जीता, यही तो इन्हीं को तो चुनौती दी जा रही है जो मजदूर आंदोलन खड़ा हो रहा है। तो अगर इनके बारे में विपक्षी दल और विपक्षी नेता अपनी राय को नहीं बदलेंगे और इनके बारे में अपना विरोध और ज़्यादा दर्ज नहीं करेंगे तो वो एक गलती कर रहे हैं, क्योंकि इन नवउदारवादी नीतियों से ही तो जनता बेहाल हो रही है।
जी, ये सारा केंद्र में मतलब यही है, इसी की वजह से और सारी चीज़ें
हाँ, ये तो जो तमाम नौकरियां जा रही हैं, तमाम शिक्षा का निजीकरण हो रहा है, बच्चों के नाम कट रहे हैं, ये स्वास्थ्य का पूरा निजीकरण हो रहा है।
जी जी।
तो हम लोगों को ज़्यादा लोगों को बताने की ज़रूरत है कि भाई अगर केरला में, अगर तमिलनाडु में लोगों को सरकारी स्वास्थ्य सेवाएं उपलब्ध की जा सकती हैं, अगर वहाँ सरकारी स्कूल चल सकते हैं, केरला में तो सरकारी स्कूलों में भर्ती ज़्यादा है, प्राइवेट स्कूलों में कम है, तो इन उदाहरणों के बारे में ज़्यादा बताने की ज़रूरत है कि ऐसा भी हो सकता है। उत्तर प्रदेश में तो कोई मानने को तैयार नहीं कि ऐसे स्कूल चल सकते हैं।
जी।
तो ये जो मुद्दे हैं, इन मुद्दों को लेकर के अगले एक साल, डेढ़ साल पर अभियान और आंदोलन करने की ज़रूरत है।
हाँ तो चुनौती तो बड़ी है, जैसे आपने
और चुनाव में तो देखिए, अगर लोग इकट्ठा नहीं आएंगे, पूलिंग ऑफ वोट्स नहीं करेंगे, तो उसका खामियाजा भी उनको भरना पड़ेगा।
हाँ नहीं, ये तो आपने जैसे कहा नई आर्थिक नीतियां, इसके साथ बीजेपी ने राष्ट्रवाद का एक तड़का लगा दिया, वो मिलाकर एक कॉकटेल जो है उसने पूरा एक जान तो बिल्कुल।
नहीं, और उनके राष्ट्रवाद को भी क्वेश्चन किया जाना चाहिए कि ये कैसा राष्ट्रवाद है, ये कौन सा राष्ट्रवाद है।
तो आप जैसे आपने कहा भी कि एक राजनीतिक गोलबंदी ज़रूरी है, वो अलग अलग राज्यों के हिसाब से अलग अलग जगह देखने में आ सकती है, और एक जनता की गोलबंदी भी हो रही है, और असली ताकत जनता की गोलबंदी है, यही मुझे लगता है कि सबसे बड़ी
लेकिन विचारधारात्मक स्तर पर भी भाजपा की चुनौती को स्वीकार करना बहुत ज़रूरी है।
जी।
आप उस पर मौन रह करके, उस पर चुप्पी साध करके उनसे नहीं जीत सकते और इस काम को लेफ्ट ही कर सकता है और लेफ्ट के साथ जो अपने आप को जोड़ते हैं, क्योंकि विचारधारात्मक स्तर पर उनके राष्ट्रवाद को चैलेंज करना, उनकी सांप्रदायिकता को चैलेंज करना, उनके मनुवाद को चैलेंज करना, ये बहुत ज़रूरी है अगर आपको वास्तव में उनका विकल्प इस देश में तैयार करना है।
जी। जोड़ते हैं। तो बहुत बहुत शुक्रिया, आपने तो सारी बात बहुत अच्छे से डिकोड की कि उनके राष्ट्रवाद को, उनकी आर्थिक नीतियों को अगर चैलेंज करना है तो उनकी विचारधारा, जनता की गोलबंदी।
अब उनके राष्ट्रवाद के बाद एक ही बात मैं बता दूं, ये पिछहत्तर साल क्या मनाया जा रहा है, तो एक हज़ार समथिंग स्वतंत्रता सेनानियों की इन्होंने ही, इनकी सरकार ने ही लिस्ट बनाई है, उनकी फ़ोटो लगाई।
जी। जी जी, अमृत महोत्सव। जी जी।
अब आप देखिए उस एक हज़ार समथिंग में उनका एक भी नहीं है, एक भी नहीं।
एक भी नहीं। <laughs> यही क्वेश्चन बार बार अभी संसद में भी उठा है कि आप एक
तो क्या है ये? तो ये कौन सा राष्ट्रवाद है उनका?
एक शहीद बताइए अपना जो देश की आज़ादी के लिए।
ये किसी रा, राष्ट्र के लिए कभी लड़े नहीं और आज भी वो इतना विभाजन पैदा कर रहे हैं कि ये राष्ट्र को कमज़ोर कर रहे हैं, जो आम नागरिकता है।
लेकिन फिर भी आपको एक उम्मीद दिखती है अभी 24 के लिए कि एक चुनौती और लड़ाई एक बड़ी है।
हाँ, मुझे उम्मीद तो दिखती है, लेकिन ये लोग बेईमानी भी बहुत करेंगे। अब जैसे रामपुर में उन्होंने किया, अगर ये कर लेंगे, अगर बिहार गुजरात के जैसे इतने ज़्यादा वोट एक घंटे में पड़ जाएंगे, जो कि संभव भी नहीं है।
जी।
तो इन सब चीज़ों के लिए ज़्यादा सतर्कता की भी ज़रूरत है, क्योंकि इलेक्शन कमीशन से और प्रशासन से उम्मीद करना तो बेकार है। ये तो जनता को खुद पूरे इलेक्शन की निगरानी करते हुए पॉलिटिकल पार्टीज़ को बहुत ज़्यादा अलर्ट होना पड़ेगा।
तो अब दोनों की एक सामूहिक जिम्मेदारी है, राजनीतिक दल अपनी भूमिका ठीक से निभाएं और वोटर अपने वोट को बचाएं।
जी जी। और वोटर अपने वोट को बचाएं। जी।
बहुत बहुत शुक्रिया सुभाषिनी जी, नमस्कार।